हेलो फ्रेंड मैं आपको स्वागत करता हूँ मॉंडल कोचिंग कलासेश में पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया आए दोस्तों मैं आप लोग के गाउं का ब्याज इकालना सिखाने जा रहा हूँ जब आप लोग गाउं में घुमते होंगे या किसी बच्चे को लोग कर देते हैं कि थोरा गाउं का ब्याज इकाल के देखे से नहीं लिकल पाता है तो मैं आप लोग को बहुत ही असान ट्रिंग में दैने जा रहा हूँ कि गाउं का ब्याज कैसे लिकलता है देखिए यहाँ पर कोशन एक लमर सोहन ने 14 रुपे दिये मोहन को 4 पर 30 मार्शिक ब्याज की दर पर 9 महिनों के लिए तो ब्याज निकालने के बाद कुल कितना रुपाय लोटाना परेगा तो हम पहले इस कोशन में पहले ब्याज लिका लेंगे और उसके बाद हम लोग दोनों ब्याज और मुल्धन को जोड़ देंगे जो हमारा अंक हैगा उसे ही हम लोग तो यहाँ देखेंगे मुल्धन हमारा मुल्धन है हमारा मुल्धन है 1400 रुपे उसके वाद क्या कहा रहा है 4 परतिसत तो हमारा दर हो जाएगा 4 परतिसत परतिसत उसके वाद समय हमें समय कितना दरा यानि कि टाइम टाइम हमाने 9 महिना का दिरा है तो उसके बाद हम क्या करेंगे ब्याज पहले लिखा लेंगे लिखेंगे ब्याज बराबर मुल्धन गुने समय गुने दर बटा में सव मुल्धन हो गिया 1200 गुने समय हो जाएगा हमारा चार परतिसत आप लोग पता होना चाहिए कि परतिसत है इसलिए बटा में हम लोग सव को लिख देते हैं तो दोसो इर्ना से दोसो ना कट जाएगा उसका हमारा एंसर आ जाएगा 14 नमा 126 हो जाएगा आप लोग में गुना करके बता देता हूं 146 चाहड परतिसे परतिसे परतिस हो जोड़े से पांच हो जाएगा तो आज हमारा ब्याज आएगा पांसो चार रूपाई आजए आज मारे हमारे ब्याज आगिया उसके उत क्या कर रहा है कोश्चन ब्याज निकानने के बाद कूल कितना रुपए लुटाना परेगा तेहां लिखेंगे मिस्रिधन बराबर मिस्रिधन बराबर मुन्धन पलस ब्याज देखिए यहां पर जगर नहीं तो हम इधर लिख रहे हैं हमारा मुन्धन हो जाएगा पराबर हमारा मुन्धन दिया हुआ है चोदो सो रुपए पलस ब्याज हमारा आया है पांसो चार तो जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा देखिए जूरो को चार से जूरेंगे तो चार ही आएगा जूरो में जूरो जूरेंगे तो जूरो आएगा चार में पांस जूरेंगे तो नौ आएगा और एक एक लिख देगे तो हमारा एंसर आ जाएगा उनाई सो चार रुपए तो यहाँ पर देखिए मोहन को सोहन को लठाने परेंगे 904 रुपए आज़े दोस्तों अगले वीडियो में आप लोगों से मिलते हैं